Engineer पर आज का विषय है test paper for JE, SSC PWAY और एडीएन। इस प्रश्न पत्र में, इस वीडियो के प्रश्न पत्र में हम आपसे कुछ रिपीटेड क्वेश्चंस पूछेंगे जो परीक्षाओं में अक्सर पूछे जाते हैं। पर यहाँ पर इसके संबंध में हम आपसे कुछ और भी जानकारियां शेयर करेंगे कि प्रश्नों को उत्तर देने के लिए आपको क्या-क्या जानकारियां आवश्यक होती हैं। अगर वे जानकारियां अगर आपके पास है तो आप आसानी से इन प्रश्नों का उत्तर दे पाएंगे। सिर्फ एमसीक्यू का जवाब पाना या एमसीक्यू से पढ़ करके परीक्षा देना ये उचित नहीं है। तो शुरुआत करते हैं आज का पहला प्रश्न। हमारा आज का पहला प्रश्न है colour code for release rail of class two fit for laying in running line is, अर्थात रनिंग लाइन में बिछाने के लिए फिट क्लास टू वर्ग की सेकेंड हैंड रेल के लिए कलर कोड क्या है। यानी आपसे पूछा जा रहा है कि रनिंग लाइन में अगर हमें सेकेंड हैंड का रेल बिछाना है तो उसका कलर कोड क्या होगा। तो इस संबंध में जो हमें जानकारी होनी चाहिए पूरी, ताकि इस तरह से संबंधित और भी सवाल अगर परीक्षा में पूछे जाते हैं तो आप इसका जवाब आसानी से दे पाएं। तो इसके लिए irpwm का पैरा 722 आपको बारे में पता होना चाहिए, जिसमें इस बात का वर्णन किया गया है कि क्लास वन रेलों को पर कोई भी मार्किंग नहीं की जाती है, कोई भी कलर कोडिंग नहीं की जाती है। पर क्लास टू रेलों में दो प्रकार का वर्गीकरण किया जाता है, एक रेलों के लिए अलग किया जाता है और बाकी के pway मटेरियल के लिए अलग मार्किंग की जाती है। तो क्लास टू में क्लास टू ए वर्ग में उन रेलों को रखा जाता है जो कि रनिंग लाइन में बिछाई जाती है और जिन पर व्हाइट पेंट किया जाता है, यानी डॉब ऑफ व्हाइट। उसी प्रकार क्लास टू बी रेलों में वे रेलों रखे जाते हैं जो कि नॉन रनिंग लाइन में बिछाए जा सकते हैं और जिन पर डॉब ऑफ येलो का पेंट किया हुआ रहता है। इसके अलावा बाकी जो अन्य प्रकार के pway मटेरियल हैं उन पर डॉब ऑफ व्हाइट का ही पेंट किया जाता है। और तीसरे प्रकार में आता है मटेरियल जो कि अनसर्विसेबल है, जो कि रेलों में ना तो वो रनिंग लाइन में यूज हो सकते हैं और ना ही वो नॉन रनिंग लाइन में यूज हो सकते हैं। तो ऐसा सिर्फ स्क्रैप ही नहीं किया जा सकता है। तो इस प्रकार के मटेरियल के लिए चाहे वो रेल हो या दूसरे pway मटेरियल्स हों, उन सभी पर रेड डॉब ऑफ रेड का मार्किंग किया जाता है। तो अगर आपको ये जानकारी पता है तो आप आसानी से इस सवाल का जवाब दे पाने में सक्षम हो पाएंगे। तो इस ढंग से इस सवाल का जवाब आप समझ गए होंगे क्या होगा, इसका जवाब होगा व्हाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है permissible limit of difference between actual and theoretical versine at any station of lead curve is dash mm. Lead गोलाई के किसी भी स्टेशन पर वास्तविक वर्साइन और सैद्धांतिक वर्साइन में अंतर की अनुमत सीमा क्या होगी? तो आपको इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको मैनुअल के किस पैरा की जानकारी होनी आवश्यक है। तो यहाँ पर पैरा का एक्सट्रैक्ट हमने आपके सामने पेश किया हुआ है कि यहाँ पर लिखा हुआ है maintenance of lead portion and turn in curve, जिसमें इस बात का वर्णन है कि at the time of laying the correct sleeper spacing should be ensured to the correct alignment of the lead of the curve.
यानी कि जब हम स्लीपर को ले कर रहे होते हैं तो उसमें स्पेसिंग हमको सही रखनी पड़ेगी ताकि हम करेक्ट अलाइनमेंट अचीव कर सकें। लेकिन मेंटेनेंस के दौरान में इस चीज़ को चेक करने के लिए तीन तीन मीटर के इंटरवल पर स्टेशन मार्क कर दिया जाता है और वहां पर उसके बाद वहां पर वर्साइन चेक किया जाता है। पर ये इसमें एक निश्चित तौर पर इस बात का ध्यान रखना होता है कि वर्साइन की सीमा जो उसकी डिजाइन वैल्यू है या थ्योरेटिकल वैल्यू है उससे तीन एम एम से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। ये गुड प्रैक्टिस है, मेंटेनेंस की गुड प्रैक्टिस है, क्योंकि इससे अगर ज्यादा होगा तो यहाँ पर राइडिंग कंफर्ट या दूसरी डिरेलमेंट की संभावनाएं बननी चालू हो सकती है। तो इससे अगर पैरा की अगर आपको जानकारी है तो ही इस सवाल का आप जवाब दे पाने में सक्षम हो पाएंगे। तो इस हिसाब से आप समझ गए होंगे इस सवाल का जवाब क्या होगा, ए तीन M M. There should not be any change of cant up to dash meter from ATS and dash meter behind the nose of the crossing. यानी एटीएस से कितना मीटर आगे तथा क्रॉसिंग की नाक से कितना मीटर पीछे तक कैंट में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। इस सवाल का जवाब आप तब दे पाएंगे यदि आप इस पैरा के बारे में जानते होंगे। पैरा संख्या 410, no change of super elevation over turnout. इसमें क्लियरली वर्णन है कि there should be no change of cant between points 20 metre outside the toe of the switch, यानी टो ऑफ स्विच से 20 मीटर आगे and 20 metre beyond the nose of crossing, और क्रॉसिंग के नोज से 20 मीटर पीछे तक सुपर एलिवेशन में कोई भी चेंज नहीं होना चाहिए। Normally turnout should not be taken off from the transition of the curve of the main line curve. यहाँ पर एक एक्स्ट्रा जानकारी भी आपके लिए मिल रही है कि ट्रांजिशन कर्व से टर्न आउट को सामान्यतः नहीं निकाला जाना चाहिए, लेकिन अगर एक्सेप्शनल केसेज में अगर ऐसा करना असंभव हो जाए कि हम निकालना ही पड़ेगा, तो ऐसे केसेज में सिटी एक यूनिफॉर्म कैंट उस रेंज में प्रोवाइड करके और स्पेशल रिलैक्सेशन के साथ में अनुमति दे सकते हैं। पर इस सवाल से हमारा भी इसमें जरूरत नहीं है, हमारा इसके पहले पार्ट से ही हमारा सवाल का जवाब मिल जाता है और इसका जवाब होगा 20 मीटर आगे और 20 मीटर पीछे, यानी एटीएस से 20 मीटर आगे और क्रॉसिंग की नाक से 20 मीटर पीछे तक के कैंट में कोई भी परिवर्तन नहीं होना चाहिए। अब हमारा अगला सवाल आता है permissible vertical wear of 60 KG rail each, यानी 60 केजी रेल की अनुमत वर्टिकल बियर कितना मिलीमीटर है। तो इसके लिए जरूरत है कि आप वर्टिकल बियर के जो लिमिट्स हैं वो आपको पता होना चाहिए। जैसा कि आप स्क्रीन पर अगर देख पा रहे होंगे तो लिमिट्स ऑफ वर्टिकल बियर कि 60 केजी का अगर रेल है, 60 केजी का अगर रेल है तो वर्टिकल वियर की सीमा अधिकतम 13 मिलीमीटर तक है और 52 केजी का अगर रेल है तो वर्टिकल वियर की सीमा 8 मिलीमीटर तक है। इसके अलावा यहाँ पर लेटरल वियर की भी सीमाएं दी गई है जिनको कि आप देख सकते हैं और इसको समझ करके, क्योंकि अगर आपको ये दोनों सीमाएं अगर आपको याद है तो चाहे वो आप सवाल में वर्टिकल बियर पूछा गया हो या लेटरल बियर पूछा गया हो, आप आनी, आप आसानी से इन सवालों का जवाब दे पाएंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देखें, अगर लेटरल बियर में भी अगर देखें तो आप सबसे पहले देखें स्ट्रेट बियर और कर्व।
तो कर्व में जो सीमाएं दी गई है वो रूट के हिसाब से दी गई है, जबकि वर्टिकल बियर में जो सीमाएं दी गई है वो रूट के हिसाब से नहीं है, वो सभी जगह एक समान है कि 60 केजी पर मीटर का अगर रेल सेक्शन होगा तो मैक्सिमम वर्टिकल बियर 13 मिलीमीटर तक हो सकती है और बावन केजी का रेल होगा तो 8 मिलीमीटर तक हो सकती है। जबकि यहाँ पर लेटरल बियर में आप देख रहे हैं कि गोलाई और स्ट्रेट में घिसाव अलग-अलग तरीके से होते हैं, गोलाई में घिसाव ज्यादा होता है। इस चलते यहाँ पर अगर आप देखें, वैसे ही अगर रूट होगा तो स्पीड ज्यादा होगा, तो स्पीड ज्यादा होने के केसेस में जहाँ ज्यादा स्पीड होगी वहां पर भी घिसाव अन्य रूटों पर अलग-अलग दिखाई दी जाएगी। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ए और बी रूट पर 8 एम एम है और सी और डी रूट पर 10 एम एम है, और स्टेट में क्या होगा, इसमें से कम होगा तो दो दो एम दोनों में से घटा लीजिए। अगर ए बी रूट पर कर्व में 8 है तो ए और बी रूट में स्टेट पर 6 एम एम होगी, और सी और डी रूट पर अगर 10 एम एम है तो सी और डी रूट पर स्टेट में 8 एम एम होगी, यानी कि दो दो एम एम इसमें से कम हो जाएगी। तो इस प्रकार आप इस सवाल का जवाब दे पाने में अब सक्षम हो पाए होंगे कि 60 केजी रेल का अनुमत वर्टिकल बियर कितना मिलीमीटर है, and that is 13 millimetre. Next question, versine of lead curve on 6 metre long chord for broad gauge 1 in 12 curve switch is, यानी बीजी में अगर एक बारह का कर्व्ड स्विच है तो छह मीटर मीट-, अ, छह मीटर लंबी कॉर्ड पर लीड गोलाई के वर्साइन का मान कितना होना चाहिए। यह एक कैलकुलेटिव, अ, क्वेश्चन आपसे पूछा गया है जिसका आपको, अ, जवाब देना है तो वो कैलकुलेशन करना पड़ेगा। इसके लिए कौन सी जानकारी आपको जरूरत है, तो आपके पास यहाँ पर आपके पास जो जानकारी है वो दी गई है कि आप ये फॉर्मूला आप देख पा रहे हैं R equals to one twenty five C square upon V, और अगर इसे अगर आप सिंप्लीफाई करें तो we equals to हो जाएगा one twenty five C square upon R. तो यहाँ पर आपको जानना पड़ेगा कि एक बारह में जो लीड गोलाई होती है उसका रेडियस कितना होता है। तो इसका रेडियस होता है चार सौ इकतालीस तीन सौ साठ एम एम होता है, ठीक है, इसका होता है चार सौ इकतालीस तीन सौ साठ एम एम। इसे मीटर में अगर हम कर दें रेडियस को तो चार सौ इकतालीस पॉइंट थ्री सिक्सटी मीटर हो जाएगा, और ऊपर की वैल्यू 125 हो गई, और कॉर्ड जो यहाँ पर होगा सिक्स, सिक्स मीटर की कॉर्ड है तो सिक्स इंटू सिक्स। तो इस प्रकार जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो इसका जवाब जो आएगा आपको ten point one nine something dot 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 आता है। तो इस ढंग से आप इस समझ पाए होंगे कि इस सवाल का जवाब आपको क्या देना चाहिए। तो इस सवाल का जवाब होगा सी ten point one nine M M. अगला सवाल पर आते हैं, grade compensation of BG dash percent per degree of curve. Broad gauge में गोलाई में दिया जाने वाला ग्रेड कंपनसेशन कितना प्रतिशत प्रति डिग्री होता है? इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको मैनुअल के इस पैरा की जानकारी आवश्यक है। यहाँ पर देखें आप क्लियरली लिखा हुआ कि compensation for curvature should be given in all cases where existing gradient when added to the curve compensation exceed the ruling gradient. Ruling gradient से ज्यादा होता है। तो यहाँ कंपनसेशन दिया हुआ है कि सेवेंटी अपॉन आर, यानी कि जो इसका आपके पास जो ग्रेडियंट है ये जो 583, या यहाँ पर आप देखें तो zero point zero four percent per degree of curvature. तो आप इस सवाल का अगर जवाब देना चाहते हैं तो आपको ये जानकारी होनी आवश्यक थी। तो इस ढंग से आप इस सवाल का जवाब दे पाएंगे कि इस सवाल का जवाब क्या होगा। तो इस सवाल का जवाब होगा C point zero four percent per degree. अगले सवाल की ओर चलते हैं। Vertical curve is provided at the junction of two grades when the algebraic difference between them. Vertical गोलाई दी जाती है जबकि किसी स्थान पर दो ग्रेडियंट के बीच का बीजगणितीय योग कितना के बराबर या उससे अधिक हो। तो इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये जानकारी आवश्यक होनी चाहिए। A vertical curve shall be provided only at the junction of grade where algebraic difference is equal to 4 mm per meter. 4 mm per meter और 0.4%। तो ये परीक्षाओं में दोनों ही पूछा जाता है, कभी ये परसेंटेज में पूछा जाता है और कभी 4 mm पर मीटर के फॉर्मेट में पूछा जाता है। और कभी-कभी इससे संबंधित ये भी सवाल पूछे जाते हैं कि ग्रुप ए रूट पर मिनिमम रेडियस का वर्टिकल कर्व कितना प्रोवाइड किया जा सकता है, ग्रुप बी रूट पर मिनिमम वर्टिकल रेडियस का कर्व कितना प्रोवाइड किया जा सकता है और ग्रुप सी रूट, डी और ई रूट पर कितना किया जा सकता है। तो यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट सवाल हैं कि ग्रेड कंपन्स जो यहाँ पर वर्टिकल ग्रेड है वो जंक्शन पर तब प्रोवाइड किया जाएगा जबकि अलजेब्रिक डिफरेंस जो होगा ग्रेड का वो फोर एम एम पर मीटर होगा, या उसी को हम परसेंटेज में बदलें तो पॉइंट फोर परसेंट हो सकता है। और minimum radius of vertical curve जो ग्रुप ए रेट पर होगा वो 4000 मीटर होगा, ग्रुप बी रूट पर 3000 मीटर होगा, ग्रुप सी डी और ई रूट पर, अब जबकि ये ई रूट है नहीं लेकिन ये मैनुअल्स में अभी लिखा हुआ था, तो ग्रुप सी और डी रूटों पर 2500 मीटर्स होगा। तो इस ढंग से आप इस सवाल का जवाब दे पाने में सक्षम हो पाए होंगे। इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब होगा 4 मीटर, 4 एम एम पर मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, broad gauge lines route have been classified into how many groups. Broad gauge लाइनों को कितनी भागों में बांटा गया है? इसके लिए आपको पैरा इसकी जानकारी होनी चाहिए 201 की, क्लासिफिकेशंस ऑफ लाइंस। पहले इसकी रूटिंग और भी थी, पर अभी ये, अ, क्लासिफिकेशन ए सी सिक्स के अनुसार से इसे सिर्फ 4 कैटेगरी में रखा गया है। ग्रुप ए जिसमें कि अप टू 160 के एम पी एस तक की स्पीड की ट्रेनें चलाई जा सकती है, यानी रूट 160 तक हो सकती है। ग्रुप बी में 130 के एम पी एस तक हो सकती है और ग्रुप सी में सिर्फ सर्व अर्बन सेक्शन रखे गए हैं, मुंबई, दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता के। और ग्रुप डी में अप टू 110 के एम पी एस तक वाली सभी रूटों को रखा गया है। जो पहले ग्रुप डी स्पेशल और ई होती थी वो सभी हटा दी गई है और उन्हें ई रूट, सॉरी, ग्रुप डी रूट ही माना गया है। तो इस सवाल का जवाब देख, इस जानकारी से आप आसानी से समझ पाए होंगे कि ब्रॉड गेज लाइंस में, ब्रॉड गेज लाइंस को कितने भागों में बांटा गया है। तो इसका जो जवाब आप समझ पा रहे होंगे वो सब, वो आपको पता चल गया होगा कि इसका सवाल का जवाब क्या होगा। इस सवाल का जवाब होगा 4 भाग, यानी कुल 4 भागों में इसे बांटा गया है।
Next question, minimum formation width for double line straight track in broad gauges. Broad gauge double line सीधे track के लिए न्यूनतम फॉर्मेशन की चौड़ाई नए कार्यों के लिए कितनी होगी? यहाँ पर आप ध्यान देखें किस किस की है। पहला तो पूछा गया है ब्रॉड गेज होना चाहिए, दूसरा डबल लाइन है, तीसरा सीधा track है, चौथा न्यूनतम फॉर्मेशन की चौड़ाई के बारे में पूछा गया है। तो इन चारों तत्वों को कंबाइन करके अगर देखें तो इसके लिए अभी ब्रॉड गेज से संबंधित क्या सिर्फ यही एक जानना जरूरी है? अगर क्या ब्रॉड गेज की दूसरी जानकारियां हमको आवश्यक नहीं है तो, या न्यू track है तो क्या ओल्ड track के बारे में जानकारियां जरूरत नहीं है? तो इस सवाल का जवाब सिर्फ एक ही नहीं है, इसके अलावा और भी जानकारियां आपको होनी चाहिए, कंफर्म जानकारियां होनी चाहिए ताकि इस सवाल का जवाब देने में किसी प्रकार की गलती नहीं हो। तो इससे संबंधित आपको कौन-कौन सी जानकारियां आपको पता होनी चाहिए, तो वो देखिए, जैसे कि एग्जिस्टिंग वर्क, एग्जिस्टिंग वर्क में मिनिमम एम्बैंकमेंट विड्थ बारह एक सौ पचास मिलीमीटर होती है और वही कटिंग में साइड ड्रेन्स को छोड़ करके ग्यारह पाँच सौ पचास मीटर होते हैं। न्यू वर्क्स है या अल्ट्रेशन टू एग्जिस्टिंग वर्क है तो एम्बैंकमेंट में तेरह एक सौ साठ होती है और साइड ड्रेन्स कटिंग में भी तेरह एक सौ साठ होती है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर के आप देख रहे हैं कि नए वर्क में जो एग्जिस्टिंग, अ, वर्क के अल्ट्रेशन किए गए हों या नया वर्क किया गया हो तो मिनिमम विड्थ जो होगी वो होगी तेरह एक सौ साठ की होगी। तो इस प्रकार से हम इस सवाल का जवाब दे पाने में सक्षम हो पाए हैं कि इस सवाल का जवाब क्या होगा। इस सवाल का जवाब होगा तेरह एक सौ साठ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखें, cross slope of shall be provided on the top of formation of the new work. नए कार्यों में फॉर्मेशन की ऊपरी सतह पर दिए जाने वाला क्रॉस स्लोप कितना होता है? तो इससे भी संबंधित हमको पूरी जानकारी हमको लेनी है, तो हमको इसके लिए क्या जानकारियां होनी चाहिए। तो in double line work existing lines cross slope of one in forty in existing old formation और one in thirty shall be provided for the newly construction for the doubling. यानी कि पुराने काम अगर होंगे तो उसमें वन इन फोर्टी का क्रॉस स्लोप दिया गया होगा और अभी वर्तमान कार्यों में जो भी कार्य हो रहे हैं उन सभी में वन इन थर्टी का क्रॉस स्लोप दिया जाएगा। तो इसका जवाब हो जाएगा वन इन थर्टी। इसी के साथ आज के प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम समाप्त होते हैं। हम मिलेंगे फिर से एक, अ, कुछ नए प्रश्नों के साथ में जो कि परीक्षा में लगातार ही पूछे जाते हैं। धन्यवाद।